शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में प्रशिक्षण डायरी यानी कि नोट्स जो सारांश होता है पूरे प्रशिक्षण का, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel और व्हाट्सएप ग्रुप से मिल जाएगा, जिनके की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं यदि अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। तो ये हमारा यूट्यूब चैनल है और इस यूट्यूब चैनल यूट्यूब चैनल जिसका नाम है DailyGrow, यहाँ से आप डेली के अपडेट्स, डेली के जो नोट्स हैं, इम्पोर्टेंट प्रशिक्षण हैं या अन्य कोई जानकारी है वो आपको यहाँ से मिलती रहती है। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर जो प्रश्नोत्तरी टाइप के जो प्रशिक्षण नोट्स जो बनाया है प्रश्नोत्तरी टाइप में है, प्रश्न और उत्तर के रूप में यहाँ पर शामिल किया है। तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखें। तो शुरू करते हैं सबसे पहले प्रश्न से, और यहाँ पर जो पहला प्रश्न है उसको हम लोग देख लेते हैं। भाषा का शिक्षाशास्त्र किस किस के लिए लाभदायक है? सबसे फर्स्ट बात है जो हम लोग ये प्रशिक्षण ग्यारह नंबर कर रहे हैं, भाषा का शिक्षाशास्त्र ये किस किस के लिए लाभकारी है? तो यह माॅड्यूल शिक्षकों, शिक्षक प्रशिक्षकों के साथ साथ उन सभी के लिए लाभदायक है जो बच्चों के साथ काम करते हैं और बच्चों के भाषा विकास के लिए काम करते हैं। यहाँ तक कि उनके अभिभावकों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभदायक है जो बच्चों के भाषा विकास में सहयोग कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि बच्चों का भाषा विकास हो सके। प्रश्न नंबर दो देखते हैं, बच्चे अपनी भाषा यानी कि मातृभाषा जो होती है वो कैसे सीखते हैं? तो बच्चे अपनी मातृभाषा या पहली भाषा जिसे कहते हैं को स्वाभाविक रूप से बिना किसी गंभीर प्रयास के सीखते हैं। यहाँ पर किसी आ, कोई ज़्यादा हेल्प या प्रयास की आवश्यकता नहीं होती है और बच्चे इस भाषा को सीख जाते हैं। अब चलते हैं next question number third, NCF 2005 में किस प्रशिक्षण को मूलतः, किस शिक्षण को मूलतः शिक्षण बताया गया है? तो एनसीएफ 2005 में भाषा शिक्षण को मूलतः शिक्षण बताया गया है। दूसरे शब्दों में कहें तो सारे विषयों का अध्यापक भाषा का अध्यापक जरूर होता है, या फिर और हम सरल शब्दों में कहें तो भाषा का अध्यापक मूलतः सभी विषयों का अध्यापक होता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की, बच्चे भाषा कैसे सीखते हैं? बच्चे अपने परिवेश, घर, परिवार आदि से अपनी मातृभाषा या प्रथम भाषा को सीखते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की, पाँच नंबर, कक्षा में बहुभाषिकता क्या है? कक्षा जो आपका होता है, क्लास होता है, उसमें बहुभाषिकता क्या है? क्योंकि हमारा जो देश है वो बहुभाषी है, यहाँ पर बहुत सी भाषाएं बोली जाती हैं। जब आपकी कक्षा में बहुभाषी बच्चे हैं और उन सभी बच्चों को जब हम एक कक्षा में एक साथ पढ़ाते हैं तो शिक्षक के लिए एक चुनौती होती है कि और तब वह ऐसी भाषा कौशल का उपयोग करता है, ऐसी भाषा कौशल से पढ़ाता है जिससे कि सभी बच्चों की समझ को विकसित किया जा सके, सभी बच्चों की समझ में आए। तो इसी को कहते हैं बहुभाषिकता।
अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। तो जो नेक्स्ट प्रश्न है, बच्चे पहली, दूसरी और तीसरी भाषा के रूप में भाषा कैसे सीखते हैं? तो बच्चे पहली भाषा के साथ स्कूल आते हैं, फिर दूसरी और तीसरी भाषा को सीखते हैं। बच्चों की दूसरी और तीसरी भाषा सीखने की रणनीतियाँ प्रत्येक बच्चे के लिए भिन्न होती हैं, लेकिन उन्हें अन्य भाषा सीखने के लिए समृद्ध निवेश वातावरण आधारित संचार वातावरण की आवश्यकता होती है। अब बात यहाँ पर की गई है समृद्ध समृद्ध निवेश आधारित संचार वातावरण, तो ये कैसे विद्यालय में तैयार किया जा सकता है? तो इसका निर्माण निर्माण प्रिंट और ऑडियो वीडियो सामग्री के माध्यम से किया जाता है, जहां बच्चों की उम्र, रुचि और स्तर का ध्यान रखा जाता है। यानी कि यहाँ पे हम कहें कि आईसीटी का प्रयोग करके इसका निर्माण किया जा सकता है तो ज़्यादा सही होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। तो नेक्स्ट प्रश्न है, भाषा की केंद्रीयता को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है? तो प्रत्येक शिक्षक पहले भाषा शिक्षक है, फिर एक विषय शिक्षक है। तो जो विद्यार्थी होते हैं, विद्यार्थियों की भाषा कौशल संपूर्ण पाठ्यचर्या में विकसित होती है। जैसे कि जो संपूर्ण विषय हैं उसके केंद्र में कार्य करती है भाषा का, जो विषय आपके विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, गणित, पर्यावरण, ये सभी हो सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने के प्रतिफल क्या होते हैं? तो जब बच्चा पढ़ रहा होता है तो वह पढ़ता है, समझता है, प्रतिक्रिया देता है और साथ ही अपने दैनिक जीवन में इसका प्रयोग करता है। सीखने के प्रतिफल के अंतर्गत यह भी आता है कि बच्चे किस प्रकार से अपनी भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पाठ्यचर्या संबंधी अपेक्षाएं क्या हैं? तो दूसरों की बातों को रुचि और ध्यान से सुनना, अपने अनुभव और कल्पना को बेझिझक और सहज ढंग से व्यक्त करना, पहला पॉइंट ये हो सकता है पाठ्यचर्या के अंतर्गत। दूसरा पॉइंट है अपने स्तर अनुसार कहानी कविता को सुनने और कहने में रुचि लेना। सुनी और पढ़ी कहानी कविताओं को अपने अनुभवों से जोड़ पाना एवं उन्हें व्यक्त कर पाना। नेक्स्ट है चित्रों से अनुमान लगा पाना और उसका अपने दैनिक जीवन में प्रयोग कर पाना। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट थे। अब देखते हैं इस प्रश्न में क्या है। तो इस प्रश्न में जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इनके लिए और कार्यनीति और सुझाव, जैसे जो बच्चे अल्प दृष्टि वाले होते हैं जिन्हें कम दिखाई देता है, तो वो क्या करें, रंगीन चौक उनके लिए प्रयोग कर सकते हैं, स्केच पेन, बड़े लेखन बोर्ड, बैठने की व्यवस्था में उन्हें उचित पंक्ति में बैठाएं और ऐसी खिड़की के पास बैठाएं जहां से कि वहाँ उनके पास तक रोशनी आसानी से पहुंच सके। नेक्स्ट है श्रवण बाधित। श्रवण बाधित में अध्यापक के पास बैठ सकते हैं, जो श्रवण बाधित बाधित बच्चे हैं जिन्हें कम सुनाई देता है वो अध्यापक के पास बैठ सकते हैं। अध्यापक को जोर से और स्पष्ट रूप से और ठहराव के साथ बोलना चाहिए। नेक्स्ट है इसी में ज़रूरत पर दोबारा दोहराना चाहिए। अब नेक्स्ट संज्ञानात्मक विकास और बौद्धिक अक्षमता वाले बालक, ये क्या है? ये बच्चे पढ़ते समय कुछ शब्दों को छोड़ जाते हैं या फिर अस्पष्ट रूप से पढ़ पाते हैं। इन्हें अपने सहयोगी की सहायता की आवश्यकता होती है और उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प की आवश्यकता होती है शिक्षक की भी। नेक्स्ट पॉइंट है इसी में डी नंबर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका पॉइंट बनता है उच्च उपलब्धि हासिल करने वाले बच्चे, इनके लिए क्या किया जाए? ये बच्चे तेज होते हैं, इन्हें नए शब्दावली के साथ थोड़े चुनौतीपूर्ण संज्ञानात्मक तरीके से जोड़ा जा सकता है जिससे कि ये अच्छा प्रदर्शन कर सकें। और स्तर वाली इनकी जो स्तर है उससे कुछ विभिन्न प्रकार की पाठ्य सामग्री की आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण चिंतनशील शिक्षक। एक चिंतनशील शिक्षक जो होता है वो क्या करता है? तो एक शिक्षक जब वो बच्चा होगा किस प्रकार से अपनी मातृभाषा और अन्य भाषाओं को सीखा होगा, इस बारे में वह बच्चों से बातचीत कर सकते हैं और अपने जो भी अनुभव भाषा सीखने में हों वह अपने बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं और निम्न बिंदुओं पर भी चर्चा कर सकते हैं। जैसे आपको याद है आपने अपनी मातृभाषा या पहली भाषा या घर के में बोली जाने वाली भाषा को कैसे सीखा है। उसके बाद में क्या आप परिस्थितियों को याद करते हुए अपनी मातृभाषा, पहली भाषा या घर में बोली जाने वाली जो भाषा होती है वो सीखने से जुड़े अनुभव साझा कर सकते हैं? यही भी कोशिश करें कि आपने अपनी दूसरी भाषा कैसे सीखी। आ, आपकी मातृभाषा और दूसरी भाषा को सीखने में क्या अंतर है, क्या सीखने के अनुभव अलग-अलग हैं, इस बारे में आप अपने बच्चों को बता सकते हैं। क्या हम कक्षा में बच्चों द्वारा बोली जाने वाली भाषा का उपयोग कक्षा के शिक्षण और विषय वस्तु को पढ़ाने में कर सकते हैं? अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट इसमें, जैसे कि जे लेखन की प्रति है, किस प्रकार से बच्चे लेखन प्रक्रिया में अपना बढ़ा सकते हैं, उसमें ये पॉइंट्स दिए गए, इनको आप डिटेल से जब प्रशिक्षण कर रहे होंगे तो आपको देखना चाहिए। अब देखते हैं इस माॅड्यूल की जो मुख्य प्रश्नोत्तरी है उससे जो दस प्रश्न बन जाते हैं, इंपॉर्टेंट हैं, इनको भी समझ लेना चाहिए। पढ़ने के समय करने का कार्य क्या होना चाहिए? कक्षा को चार या दो के समूह में विभाजित करना और पाठ को बारी बारी से पढ़वाना, बच्चों को समझ के साथ पाठ को डिकोड करना, ये मुख्य पॉइंट है यहाँ पर, डिकोड करना, करने को कहना। उसी बाद दूसरा प्रश्न है, पूर्व पठन कार्य का उद्देश्य क्या है? पाठ के विचारों के साथ सीखने वाले के पिछले अनुभव और ज्ञान को जोड़ना। पढ़ना अर्थ गढ़ना, इसका मतलब क्या है? पढ़ना पाठ के विचारों को समझना है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। तो यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न जो है वो है, वर्तमान भाषा सीखने के नज़रिए से सच है, सच क्या है? जो चार विकल्प दिए गए उनमें सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ध्यान देना और सूचना एक साथ विकसित होती है। नेक्स्ट है, जब बच्चे स्कूल में प्रवेश करते हैं तो हमें मौखिकरण साधनों के माध्यम से भाषा के साथ परिचित कराना होता है।
नेक्स्ट है, मातृभाषा दूसरी भाषा सीखने का समर्थन करती है। इसी प्रकार से इसी में दूसरा पॉइंट है, दूसरी भाषा सीखने के लिए मातृभाषा एक संसाधन है। तो ये दोनों विकल्प इसकी सही बनते हैं। बच्चे या मानव सीखता है किस प्रकार से, काफ़ी प्रयास के बिना मातृभाषा को सीख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इसी में, भाषा सीखने में केंद्रीयता का अर्थ क्या है? सभी विषय वस्तु, सभी विषय वस्तु सीखना मूल रूप से भाषा सीखना है। नेक्स्ट है, भाषा सीखने के रूप में बहुभाषिकता का क्या अर्थ है? तो कक्षा में शिक्षण अधिगम के लिए बच्चों की भाषा का उपयोग करना बहुभाषिकता है। तो इस प्रकार से ये जो हमारा आपने देखा, ये जो नोट्स है, एक थोड़ा यूनिक तरीके का हमने बनाया, बनाने की कोशिश की है, अलग से थोड़ा हट के। इसके बाद में ये सारांश भाषा शिक्षण का पूरा मूल्यांकन किस प्रकार से है, सब कुछ इसमें जोड़ा है और उसमें कोशिश की है कि आपको यहाँ से अच्छा सा मटेरियल दे सकूँ, अच्छी सी सामग्री दे सकूँ। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही इस पीडीएफ को आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ डाउनलोड कर सकते हैं, जिसको आज आपको मिल जाएगी वीडियो आने के बाद।